हाई एवरिवन मैं हूँ नवनीता और मेरी चैनल पर आप सबका स्वागत है आज हम बनाएंगे कल-कल ये गोवा की बहुती फीमस और ट्रडेशनल रेसिपी है कुछ लोग इसे कुल-कुल भी बोलते हैं गोवा में इसे मोस्टली क्रिस्मस पर बनाया जाता है और ये खानमी कुकेस के जैसे लगती है पर आप इसे जब चाहें बना कर खा सकते हैं तो आई ये रेसिपी शुरू करते हैं सबसे पहले एक बाउल में 1-4 cup सूजी लेंगे और इसमें 3 बड़े चमच घीर आलेंगे घी को मैंने मेल्ट करके लिया है अब इन दोनों को मिक्स कर लेंगे और इसके बाद इने 10 मिनाट तक धब कर रख देंगे 10 मिनाट हो गए हैं और ये सूजी भी थोड़ी फूल गई है और अब हम डो बनाएंगे तो इसके लिए बाउल में 1 cup मैदा डालेंगे वन धर्ड कप पाउडर शुगर लेंगे एक पिंच नमक डालेंगे ये डालने से इसका टेस्ट और भी अच्छा आएगा वाटर चोटा चमच बनीला एसेंस और अब सूजी और गी जो हमने मिक्स किया था वो भी इसमें डाल देंगे और इसके बाद पहले इन सब को अच्छे से मिक्स कर लेंगे ये मिक्स हो गया है और देहने में ब्रेड क्रम्स के जैसे लग रहा है तो अब इसमें थोड़ा थोड़ा दूड डाल कर इसके पूरी के जैसे टाइट डो बना लेंगे ये घीसे ही काफी हद तक बाइंड हो जाता है तो इसमें दू दो से तीन बड़ी चमच ही लगेंगे बहुत जादा नहीं लगेगा कि दो बन गया है तो अब इसे एक मिनट तक गून कर स्मूध कर लेंगे अब इसमें थोड़ा सा आटा लेंगे लगबग नेमू के साइज के जितना पहले इसके लोई बना लेंगे और इसके बाद इसे इस तरह से हाथों से फिला कर स्लेंडर कल शीव देंगे और इसके बाद इसे हाफ इंज के गैप में पीसिस में कट कर लेंगे और अब इसे कलकल की शीव देने के लिए या तो unused कॉम ले सकते हैं या फिर फॉक ले सकते हैं तो हम दोनों ही वे से बनाने वाले हैं पहले कॉम से बनाएंगे तो कॉम की जो मोटे वाली साइड होती है उस साइड में आटा का एक पीस रखेंगे और इसे इस तरह से फिला देंगे और इसके बाद इसे किनारे से उठाते भी धीरे से रोल कर लेंगे और इसके end को अच्छे से चिपका लेंगे नहीं तो इफ्राई करते टाइम खुल जाएगा या फिर आप इसके end पर थोड़ा पानी लगा कर भी आप इसे चिपका सकते हैं तो ये खुलेगा नहीं वैसे तो ये बनाने के लिए कल-कल रोलर आता है पर हम इसे कॉम या फिर फॉक के हैल से भी कफी अच्छी शेप दे सकते हैं और अब हम फोर्क से बनाएंगे तो इसकी back side में आटा रखेंगे और इसे फॉक के end तक अच्छे से फैला लेंगे और इसके बादे से किनारे से उठाते भी रोल कर लेंगे कॉम या फिर फॉक आपको दोनों में से जो भी comfortable लगे वस्ते आप ये कल-कल बना सकते हैं और ये मैंने कुछ बना कर तैयार कर लिए हैं और अब हम इने fry करेंगे तो इसके लिए पैन में oil लेंगे और इसे medium गरम करेंगे अब oil को चेक करने के लिए इसमें आटा का चोटा टुकडा डालेंगे इसमें तुरंत ही बबल आने लगे हैं यानि कि oil गरम हो गया है तो अब हम इसमें एक-एक कर-कर-कल-कल डालेंगे यह हमें एक साथ में बहुत जादा नहीं डालना है जितना आराम से आ सके उतना ही डालेंगे और अब इन्हें medium flame पर golden brown होने तक fry कर लेंगे इन्हें कुछ तेर fry होने दे और चप लगे कि यह हलके brown होने लगे हैं तो इन्हें पलट देंगे और इन्हें थोड़ी थोड़ी देर में पलटते वे सब तरफ से golden brown होने तक fry कर लेंगे यह fry हो गए हैं तो अब हम इन्हें paper napkin पे निकाल लेंगे ताकि इनके अंदर जो भी extra oil है वो absorb हो जाए और अब सेम भी से बाके के बचे वे सारे कलकल को भी fry कर लेंगे सर्फ करने से पहले स्क्यूपर या तो icing sugar या फिर powder sugar dust करें और इन्हें आप पनाकर 15-20 दिन तक store कर सकते हैं इन्हें आप शाम की चाय की साथ में या फिर जब भी कुछ हलका फिलका मीठा खाने का मन हो तो enjoy कर सकते हैं तो आप भी इस recipe को try करें और अगर आपको मिराज के वीडियो अच्छा लगा हो तो इससे like करें चैनल पर नए हैं तो subscribe करें साथ ही में पैल icon दबाना ना भूलें